नमस्कार दोस्तों, Bajaj housing finance IPO का फाइनल Subscription का data आ चुका है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कौन सी कैटेगरी में कितनी एप्लीकेशन आई है, कौन सी कैटेगरी में कितना Subscription हुआ है और उसके अकॉर्डिंग दोस्तों यहाँ पर हम देखने की कोशिश करेंगे कि आपके अलॉटमेंट के चांस कौन सी कैटेगरी में सबसे ज़्यादा बन रहे हैं, आपने कौन कौन सी कैटेगरी में अप्लाई किया है, कितनी एप्लीकेशन लगाई है, वो मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। मैं यहाँ पर दोस्तों एप्लीकेशन वाइज data बता रहा हूँ कि कौन सी कैटेगरी में एप्लीकेशन कितनी लगी है और उस हिसाब से दोस्तों आपकी प्रोबेबिलिटी कितनी बन रही है आईपीओ में अलॉटमेंट मिलने की। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम बिग एच कैटेगरी की बात करें, जो कि दोस्तों 10 लाख रुपए से ऊपर की कैटेगरी होती है, इसमें सत्ताईस हजार नौ सौ बयालीस एप्लीकेशन रिजर्व है और यहाँ पर दोस्तों इस कैटेगरी में दो लाख पचानवे हजार अड़तीस एप्लीकेशन आई है। तो यहाँ पर दोस्तों हमें अच्छा Subscription इस कैटेगरी में देखने को मिल रहा है। बिग एच कैटेगरी में अच्छा सब्सक्राइब हुआ है, इस कैटेगरी में हमें 10.5 टाइम का Subscription देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर दोस्तों इसमें जो अलॉटमेंट का रेशियो बन रहा है वो बन रहा है one is to ten point five. इसको हम यहाँ पर टू इंटू ट्वेंटी वन ले सकते हैं। यानी दोस्तों इस कैटेगरी में अगर 21 एप्लीकेशन लगी है तो केवल यहाँ पर दो व्यक्तियों को अलॉटमेंट मिलेगा, केवल दो एप्लीकेशन यहाँ पर एक्सेप्ट होगी। तो यहाँ पर सिंपली data का मतलब दोस्तों यही है। स्मॉल एच एन आई की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों स्मॉल एच एन आई जो 2 लाख रुपए से ऊपर और 10 लाख रुपए से कम की कैटेगरी होती है, इसमें तेरह हजार नौ सौ इकहत्तर एप्लीकेशन रिजर्व है। और यहाँ पर दोस्तों इस कैटेगरी में चार लाख इकतीस हजार चार सौ पंद्रह एप्लीकेशन आई है। तो इसमें भी दोस्तों आईपीओ ओवर सब्सक्राइब हो चुका है, इसमें हमें अच्छा Subscription देखने को मिल रहा है। 31 टाइम इस कैटेगरी में ये आईपीओ सब्सक्राइब हुआ है। और यहाँ पर दोस्तों अलॉटमेंट का जो रेशियो बन रहा है वो बन रहा है one is to thirty one, यानी इस कैटेगरी में 31 एप्लीकेशन लगी है तो केवल एक एप्लीकेशन एक्सेप्ट होगी, केवल एक व्यक्ति को यहाँ पर अलॉटमेंट मिलेगा। रिटेल की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों रिटेल के लिए तेरह लाख उनसत्तर हजार एक सौ अट्ठावन एप्लीकेशन रिजर्व है। और यहाँ पर दोस्तों इस कैटेगरी में इक्यासी लाख अस्सी हजार सात सौ सत्तानवे एप्लीकेशन आई है। तो यहाँ पर दोस्तों हमें इस कैटेगरी में भी अच्छा Subscription देखने को मिल रहा है। हालांकि दोस्तों बड़े साइज का आईपीओ है, एप्लीकेशन जरूर ज़्यादा लगी है लेकिन उतना ज़्यादा Subscription नहीं है। यहाँ पर हमें इस कैटेगरी में 6 टाइम का Subscription देखने को मिल रहा है, 6 गुना ये आईपीओ रिटेल में सब्सक्राइब हुआ है। और अलॉटमेंट का रेशियो यहाँ पर बन रहा है वन इस टू सिक्स, यानी दोस्तों रिटेल कैटेगरी में 6 एप्लीकेशन लगी है तो यहाँ पर दोस्तों एक व्यक्ति को अलॉटमेंट मिलेगा, एक एप्लीकेशन यहाँ पर एक्सेप्ट होगी। तो यहाँ पर दोस्तों रिटेल में उतना ज़्यादा Subscription हमें देखने को नहीं मिल रहा है। अगर आपने अलग-अलग डीमेट अकाउंट से रिटेल कैटेगरी में 6 एप्लीकेशन लगाई है तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक अलॉटमेंट मिल सकता है, एक एप्लीकेशन पर अलॉटमेंट मिल सकता है। यहाँ पर आपकी 100% प्रोबेबिलिटी बन रही है अगर आपने रिटेल कैटेगरी में अलग-अलग डीमेट अकाउंट से 6 एप्लीकेशन लगाई है। तो यहाँ पर दोस्तों रिटेल में उतना ज़्यादा Subscription इस आईपीओ में देखने को नहीं मिल रहा है। यहाँ पर दोस्तों एप्लीकेशन वाइज अगर हम रैंकिंग की बात करें तो नंबर 1 रैंक पर रहेगी रिटेल कैटेगरी, नंबर 2 पर रहेगी बिग एच कैटेगरी और नंबर 3 पर रहेगी small HNI category. तो यहाँ पर दोस्तों ये Subscription का data है कि कौन सी कैटेगरी में कितना Subscription हुआ है। एप्लीकेशन वाइज मैंने यहाँ पर आपको data बता दिया है कि कौन सी कैटेगरी में कितनी एप्लीकेशन यहाँ पर लगी है। तो आप यहाँ पर दोस्तों एप्लीकेशन के हिसाब से देख सकते हैं कि आपकी प्रोबेबिलिटी कितनी बन रही है अलॉटमेंट होने की। अब हम दोस्तों इस आईपीओ के अलॉटमेंट की बात करें तो इस आईपीओ का अलॉटमेंट आज शाम को हो जाएगा। आज दोस्तों इसके अलॉटमेंट की डेट है, तो आज इसका अलॉटमेंट आने वाला है। आपको अलॉटमेंट कहाँ पर चेक करना है तो यहाँ पर दोस्तों आपको अलॉटमेंट इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिलेगा। इसका जो ऑफिशियल रजिस्ट्रार है आप यहाँ पर देख सकते हैं, केफिन टेक्नोलॉजीज लिमिटेड है। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर दे रखी है। आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अपने पेन नंबर से अपना अलॉटमेंट स्टेटस चेक कर सकते हैं। अगर आपको अलॉटमेंट मिलता है तो वहां पर आपको अलॉटमेंट शो होगा, यानी अलॉटेड शो होगा। अगर आपको अलॉटमेंट नहीं मिलता है तो नॉन अलॉट शो होगा या नॉन अलॉटेड शो होगा। तो इस प्रकार दोस्तों आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अपना अलॉटमेंट स्टेटस चेक कर सकते हैं। शाम को दोस्तों इसका अलॉटमेंट आपको देखने को मिलेगा। शाम को जनरली सात से दस बजे के बीच में आईपीओ का अलॉटमेंट होता है, उससे थोड़ा ज़्यादा भी टाइम लग सकता है, तो आप शाम को अलॉटमेंट यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों ये आईपीओ के Subscription से रिलेटेड इंपॉर्टेंट data था जो कि दोस्तों मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। फिलहाल के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करें ताकि आपको फ्यूचर में भी आईपीओ से रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप लर्निंग, देखते रहिए Wealth Riser.